आदरणीय मोदी जी, आज से चार साल पहले याद कीजिए, आज ही का दिन था, रात के आठ बजे थे। आपके एक वक्तव्य ने पूरे देश की अर्थव्यवस्था की कमर तोड़ दी थी। नौजवान की, बेरोजगार की, किसान की, मजदूर की, मध्यम व्यापारी की, इसके साथ साथ संगठित क्षेत्र की और असंगठित क्षेत्र की भी आपने कमर तोड़ दी थी। आपने आज नोटबंदी की थी। उस नोटबंदी के लाभ आपने गिनाए थे कि आतंकवाद पर प्रहार होगा, काले धन पर प्रहार होगा, काले धन वालों की कमर टूट जाएगी, काला धन आ जाएगा, आतंकवादी खत्म हो जाएंगे। क्या हुआ? क्या आतंकवाद खत्म हो गया? पुलवामा जैसी घटनाएं नहीं घटी या पठानकोट पर आतंकी हमला नहीं हुआ? आपने पूरे देश के संगठित और असंगठित क्षेत्र को खत्म कर दिया आदरणीय मोदी जी। आज पूरे देश में बेरोजगारी उच्चतम दर पर है, नौकरियां है नहीं, रोजगार के अवसर के नाम पर पकौड़ा तलने का रोजगार आप बताने की बात करते हैं, देने की बात करते हैं, नाली की गैस से आप चाय बनवाने की बात करते हैं। आदरणीय मोदी जी, इस नोटबंदी ने मेरे देश को रसातल में पहुंचा दिया। इस नोटबंदी ने कहां थे हम 2014 से पहले, कहां हमारे बैंक बात करते थे कि हम आपका धन पांच साल में दूना कर देंगे। आज बैंकों से यह बात पूछी जाती है कि हमारा धन सुरक्षित है, बैंक भाग तो नहीं जाएंगे, नीरव मोदी हमारा धन तो नहीं ले जाएगा। ये स्थिति आपने जो पैदा कर दी है, ये मात्र आपकी अदूरदर्शिता के कारण है। पचास दिन बाद आपने एक चौराहे पर आने के लिए कहा था, कौन सा चौराहा है, कहां है? आज हमारी जीडीपी कहां पहुंच गई है? कुछ भी अगर अगर आपको ध्यान हो तो राष्ट्र से आप माफी मांगें, एक श्वेत पत्र दें, हमें बताएं कि वो धन हमारा कहां है जो आपने 20 लाख करोड़ से ज्यादा एक्साइज के रूप में लिया। सारा का सारी अर्थव्यवस्था का सत्यानाश करने का काम किया है इस एनडीए युक्त भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। इसे राष्ट्र से क्षमा मांगनी होगी।